पर ये आश्रद वाला खेती हम लोगों ने पिछले साल से ही शुरू किया है दिदी लोगों ने जैसे बताया है मैं वैसे ही कर रही हूँ तीन लिटर पानी में 300 ml गौ मोत्र और जैसे नीम पते हुए करंज के पते हुए अरक के पते हुए गुड़ हुए और गाय के खाद हुए वह सब मिला कर फिर उसको खेती में प्रयोग करने के बाद बरबटी की जो सब्जियां हुए थी वह पहले से बहुत अच्छी हुए थे और उसका यूज करने का तरीका है एक लिटर पानी में हम 10 अमल डालते हैं और कहीं भी वह सब्जी वेगरा हुए उसके दाने हुए थे वह पहले से बहुत अच्छे हुए थे और पोल नहीं गया था इस वार उसके वजन भी बहुत अच्छा था किडा मकुडा लगा रहता है उस ओभी छूटता है फल भी अच्छा देता है और यदर ज्यादा दिन तक भी ओ रहता है उस प्रे करने से पहले जो खेती में हम लोग दूसरे प्रगार के अश्यत जो इस्तेमाल करते थे फसल उतनी अच्छी नहीं आती थी लेकिन पिछले साल से जब हम लोगों ने ये पॉट मेडिसिन वाला खाद यूज करा है फसल पहले से बहुत अच्छे और सेहत मन आया है कीट नाशक और उसतिमाल करते थे जब फसल होते थे तो उनका स्वाद अच्छा नहीं आता था लेकिन जब से हम लोग उने घर में खाद बनाना शुरू किया है स्वाद में भी बहुत अच्छा है और सेहत भी इससे ठीक रहता है बाकी लोगों से तो हमारी केती बहुत अच्छी हुई है और बहुत ज़्यादा हरे भरे भी हुए है गुरुबारी मा का जब फसल अच्छा हुआ बीते साल तो उसी को देख के बाकी लोग का माने माइंड अच्छा यह हुआ डायबठ हुआ और इस साल करने के लिए और लोग रेड़ी हुए